नमस्ते, Bihar विधानसभा चुनाव कवर करने निकली हमारी Lallantop की टीम फिलहाल Begusarai ज़िले में है। ये जो खंडहर आपको दिख रहा है, आ, कहानी है कि इसी खंडहर पर उन्नीस सौ सत्तावन में एक पोलिंग बूथ था और ये वो पहला पोलिंग बूथ था जहां उसकी Booth Capturing की, जिसको बूथ लूटना कहते हैं, आ, उसकी वारदात हुई थी। कई बार हम गांव में आए, लोगों ने बताया कि कई बार मीडिया वाले और बाकी लोग आते हैं ये कहानी सुनने के लिए कि क्या हुआ था आ, उस साल, वो कहानी क्या है Booth Capturing की। तो हमारे पास गांव के कुछ बुज़ुर्ग हैं, आ, हम उनसे बात करके आपको भी वो कहानी सुनाने की कोशिश करते हैं। आपका नाम क्या है बाबा?
रामचरित्र राय।
बताइए क्या हुआ था, क्या क्यों देखने आते हैं आपके यहाँ इस खंडहर को लोग?
देखिए, ये जो खंडहर था, पहले उन्नीस सौ सत्तावन में यहाँ बूथ था और यहाँ पर राजापुर मछा मतदान देने के लिए आते थे। यहाँ से राजापुर मतदान का दूरी तीन किलोमीटर है और बैलगाड़ी से आते थे। और उस वक्त दो कैंडिडेट थे, एक सरजू बाबू थे, एक चंद्रशेखर बाबू थे।
सरजुग बाबू थे कांग्रेस से और वो थे कम्युनिस्ट पार्टी से।
कांग्रेस कम्युनिस्ट जी।
जी।
तो यहाँ से एक किलोमीटर दूरी पर बैलगाड़ी से जो आ रहे थे, वहीं पर जो हो हंगामा हुआ, मारपीट हुआ, दंगा फसाद हुआ और बूथ यहाँ लूट हो गई। सरजू बाबू विजय भवा हो गए।
सरजुग बाबू नहीं जीते थे ना उस इलेक्शन में तो कम,
सरजू बाबू, सरजू बाबू थे, सरजू बाबू थे कांग्रेस का।
हाँ, लेकिन उस इलेक्शन में तो क, वो चंद्रशेखर जी जीते थे ना।
चंद नहीं, सरजू बाबू जीते थे जी।
अच्छा,
कम्युनिस्ट के चंद्रशेखर बाबू थे और सरजू बाबू रामदेरी का कांग्रेस के थे।
तो गांव वालों ने लूटा था,
गांव वाले नहीं लूटे थे, अदर आदमी लूटा था। बाहर हुआ, यहाँ से एक किलोमीटर दूर पूरब की ओर बैलगाड़ी से आ रहा था और रास्ते में ऐसा हंगामा किया गया, कुछ नहीं होता।
उधरे सड़के किनारे में हुआ था। बूथ पर कुछ नहीं हुआ। बूथ पर कुछ नहीं हुआ, रास्ते में हुआ। और
रास्ते में मारपीट हुआ, बूथ पे नहीं हुआ। तब काहे को कहते हैं कि बूथ कैप्चरिंग हुआ था?
कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं बूथ पर हुआ।
इसलिए कि यहाँ बूथ जो था, तो यहाँ पर जैसे विधायक लोग अपना अपना वर्चस्व के लिए जो है सो बूथ को जो है सो अपना कैप्चरिंग किया और प्रशासन यहाँ से चला गया था झंझट छुड़ाने के लिए।
बूथ के नाम दिया नहीं जाएगा सर।
यहाँ खाली था बूथ, इसीलिए ऐसा हुआ।
मतलब बोगस वोटिंग सब जो झूठ मूठ जैसे होता है कि कोई पार्टी होती है वो वोटर को भगा देती है, अपना ठप्पा लगा लेती है, वैसा कुछ नहीं हुआ था यहाँ
लफड़ा कर देता है वोट, अपना वोट गिरा ले।
हम्म, हुआ था तब ना Booth Capturing हुआ, लूटपाट हुआ।
पे। वो कह रहे हैं कि बूथ पे कुछ नहीं हुआ था, वहाँ लड़ाई पीट हुआ था।
बूथ पर हो नहीं, मारपीट तो आगे हुआ, प्रशासन यहाँ,
हाँ,
यहाँ कुछ नहीं हुआ,
अरे यहाँ तो कुछ नहीं हुआ, लेकिन बूथ को आगे जब चला गया तो प्रशासन वहाँ चला गया, तो अपना कैंडिडेट अपना अपना वर्चस्व की लड़ाई में अपना अपना छाप ले, इसीलिए हुआ ये बात हुआ।
अच्छा, उधर you know
हाँ,
यहाँ कुछ नहीं हुआ।
प्रशासन छोड़ के चला गया तो उन्होंने,
तो कुछ नहीं, वहाँ से प्रशासन चले गए, यहाँ होते कुछ के अपन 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 वोट अपन मार्जिन किया, यही बात था।
हाँ, अपन अपन वोट गिरेलकै।
प्रशासन रहता तब ना सुरक्षा करता। अब प्रशासन वहाँ से चला गया दूर तो यहाँ तक
तो सब पार्टी वाला अपना अपना गिरा लिया।
उसी दिन से ये उसी दिन से ये गांव अति संवेदनशील बूथ कहना शुरू हुआ हिंदुस्तान के लेवल पर।
अच्छा, फिर ये बूथ का जो इस्तेमाल है वो कब बंद हो गया?
ये पैंसठ से बंद हो गया है।
पैंसठ से। अब कहाँ पे डलता है आपके गांव में?
अब हम लोगों को प्राथमिक विद्यालय हो गया है, प्राथमिक विद्यालय में बूथ बन चुका है स्कूल में।
ये Rachiyahi गांव है और ये जिस विधानसभा क्षेत्र में पड़ता है Begusarai के, उसका नाम है मटिहानी।
पहले था Begusarai, अब हुआ मठिया मटिहानी। अभी प्रेजेंट में मटिहानी हुआ, लेकिन हम लोग Begusarai के अंदर में थे।
अच्छा,
हाँ।
तो हर बार लोग आता है ये कहानी सुनने के लिए?
अब सुरक्षा, अब जो है सुरक्षा, अब जो है सुरक्षा से होता है।
कहानी सुन के अपना जाते हैं और कुछ नहीं होता है।
अब यहाँ कुछ नहीं होता है, शांति प्रिय मतदान होता है,
जहाँ गया उस तरह से वोट नहीं गिरता है यहाँ स्कूल में।
यहाँ कुछ नहीं होता।
आप कह रहे थे हर बार लोग सुन के जाता है और क्या, बस यही कर।
पूछ पाछ लेते हैं, जैसे आप लोग आए वैसे पूछ को जाते हैं, बेचारे अपना को सीन लेते हैं।
आप बोले ना कि और कुछ नहीं होता है,
का कहना है कि ये फिर से कचहरी को बनाया जाए और यहाँ बूथ दिया जाए जो बढ़िया रहेगा।
यहाँ बढ़िया रहेगा। अभी वाला भी तो एक किलोमीटर दूर है, उसमें क्या खराबी है?
बहुत सारा यहाँ अच्छा रहेगा जो आदमी कचहरी का काम करेंगे। अपना दूर का दूर जाना पड़ता है पाँच किलोमीटर, यहाँ नज़दीक होगा और सब आसपास को भी नज़दीक होगा यहाँ।
अरे ये तो फिर सब कहेंगे सबके दुआरिये पे बना दिया जाए।
नहीं, ऐसा कोई बात नहीं है। यहाँ जो पूरा पुराना है, अंग्रेज़ों का दिया हुआ है, वो बनना चाहिए। ये अंग्रेज़ का है ना, इसलिए बोल रहे हैं।
अब तो ढह गया, अब तो खत्म हो गया ना।
हाँ, खत्म हो गया सरकार से।
इसको चालू करते हैं तो अभी भी बन सकता है, ऐसी बात थोड़ी है।
ये आपके गांव की सबसे बड़ी दिक्कत है, और कोई दिक्कत नहीं है गांव में, और कोई
सबसे
गाँव में और कोई
दिक्कत परेशानी नहीं है।
और कोई परेशानी
परेशानी नहीं है। ये करे
हाँ, और कोई दिक्कत परेशानी नहीं है, खाली यही है आपके गांव में, बाकी सब मिल गया आप लोगों को सरकार की तरफ से।
यही है। ठीक ठीक।
सरकार के तरफ से ही कचहरी बन जाए।
बोलो, ये लोग तो कह रहे हैं बस एगो कचहरी वाला पुराना बन जाए तो सब हो जाएगा, सब मिल जाएगा, बाकी सब काम का धंधा हो गया सरकार का।
बोले सरकार की तरफ से एक high school भी हमें मिलना चाहिए, जो कि high school नहीं मिला है।
कितने दूर पे है high school यहाँ पे?
यहाँ पर high school अभी तो नहीं मिला है, बहुत बहुत दो तीन किलोमीटर अंदर है। ये बार खैर मतलब टेन प्लस स्कूल बना है, लेकिन पूर्ण रूप से नहीं बना है।
क्या काम करते हो, पढ़ाई करते हो?
जी, पढ़ाई कर।
नाम क्या है?
अंकित कुमार।
अंकित, कहाँ पे पढ़ाई करते हो?
ए, Begusarai में।
Begusarai. किस क्लास में?
बी ए पार्ट वन में एक बार एडमिशन करवाना है।
अच्छा, कॉलेज का नाम क्या?
अभी एडमिशन नहीं हुआ, पहले मतलब बी एस प्लस कॉलेजियत में पढ़ रहे थे, इंटर वहीं से किए।
अच्छा अच्छा, कैसा पढ़ाई लिखाई होता है?
वहाँ पढ़ाई लिखाई बहुत अच्छा होता था।
अच्छा होता था। तो अभी दाखिला नहीं लिया किस वजह से?
पर अभी ऑनलाइन किए है, अभी नाम आएगा शायद इक्कीस या बाईस तारीख को, तब एडमिशन।
अच्छा, इस बार एडमिशन लेट से हो रहा है क्या कोरोना की वजह से?
हाँ जी, हाँ, कोरोना की वजह से।
कोरोना की वजह तो बाकी कोरोना में गांव का क्या हाल वाल था?
बाकी कोरोना में गांव का तो स्थिति बहुत गंभीर था।
क्या हो रहा था?
कोई मजदूर का काम भी नहीं मिल रहा था, कोई भी कमा नहीं कमाया, बहुत स्थिति गंभीर था।
कितना लोग रहता है Rachiyahi में? कितना यहाँ पे जनसंख्या है?
देखिए यहाँ लमसम जो है ना Rachiyahi पंचायत प्रॉपर है, पाँच हज़ार से ऊपर है।
पाँच हज़ार।
पाँच हजार।
अब मजदूर वर्क है,
मतलब गांव, वही हम पूछ रहे थे कि गांव में कामकाज क्या है? खेती किसानी, अपना खेत
काम खेती है हल्का
खेती है, किसानी है खुली।
है, दूसरे के खेत में करते हैं।
मजदूर पर विशेष ध्यान है कि हम लोगों के बगल में फैक्ट्रियां हैं और फैक्ट्री में मजदूर सब काम करने के लिए जाते हैं और उसी से जीवन परिचय जाता है। लेकिन लॉकडाउन के अंदर में मजदूरी सब बंद हो गया, बहुत भुखमरी पैदा हो गया लॉकडाउन में। खेती पथारी से क्या होता है, फसल लगता है, फसल समाप्त हो जाता है, बाढ़ आ जाता है, मक्के समाप्त होता है, रबी होता है तो वो भी ख़त्म हो जाता है। तो क्या हम लोग सिखाएंगे? मजदूरिये पर नहीं रहते फसल।
इस बार कैसा रहा फसल? आपका खेत, आपका पास खेत पथार है?
हाँ हाँ, खेत पथार अब एक डेढ़ बीघा है।
कितना है? डेढ़ बीघा।
हाँ, मक्का लगा हुआ था, मक्का का बाल सूखता चला गया, गाछ का गाछ सूख गया, मक्का हुआ ही नहीं।
क्या लगाया था?
तो क्या खाएगा आदमी बोलिए? कुछ नहीं मिलता है यहाँ पर। मजदूर वर्क है, मजदूर गांव है, हम लोग मजदूरी के आश्रित रहते हैं। जो बाहर जाते हैं, बाहर से कमा के आते हैं, वो भी सरकार उठा के ले आना Bihar सरकार ने, फिर भी यहाँ बैठा हुआ रोजगार नहीं मिल रहा,
मजदूर सब, जैसे यहाँ के लोग जो हैं काम करते हैं, आपने कहा Begusarai में जो कल कारखाने हैं
बाहर जाता था। Begusarai की फैक्ट्री है वहाँ, अदर यहाँ फैक्ट्री में नहीं मिलता है तो अदर दिल्ली, पंजाब, बम्बई वगैरह चला जाता है।
वो लोग वापस लौट के आए,
वापस सरकार ने लाया, Bihar सरकार ने लाया, लाया तो उसको रोजगार देना चाहिए, देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए? रोजगार है ही, बैठे हुए हैं, वापस नहीं गए हैं।
वो लोग यहीं बैठे हुए हैं, वापस नहीं गए हैं अभी। आपके इलाके में जो विधायक हैं थे बोगो सिंह, है ना, 2005 में निर्दलीय चुने गए, फिर जेडीयू के साथ आ गए, क्या इस बार फिर से खड़े हैं?
जी हाँ
तो हमने खबर सुनी थी वो बड़ा गुस्सा हो रहे थे अधिकारियों पे कि कोरोना के समय में कि काम नहीं कर रहे हैं।
हाँ, खड़े हैं।
कुछ वीडियोस आए, उनके कुछ तस्वीरें आई कि खुद गांव में घूम के सैनिटाइज़र छींट रहे हैं। कैसा कामकाज रहा विधायक का?
ये जो बोल रहे हैं कुछ नहीं हुआ,
सैनिटाइज रे कुछ नहीं हुआ है विधायक।
विधायक अपने से सैनिटाइजर नहीं किए हैं।
सबसे घटिया विधायक है Begusarai के अंदर बोगो सिंह।
विधायक के तरफ से कुछ नहीं हुआ और कुछ नहीं हुआ है,
सबसे घटिया बोगो सिंह है। क्या किया Rachiyahi के लिए?
कुछ नहीं किया।
कुछ भी नहीं किया हुआ है यहाँ।
अब मटिहानी के लिए क्या किए?
बहुत कुछ किया हुआ है मटिहानी के लिए।
मतलब आप
रामदीरी के लिए किए हैं और Rachiyahi पंचायत के लिए नहीं किए। और
क्यों, इसका क्या कारण रहा होगा?
अब तो वही नहीं समझेंगे क्या कारण है, नहीं कारण है।
वो आप बोगो सिंह ही बताएंगे ना।
विधायक हैं वो, ये प्रपोजल विधानसभा में रखेंगे कि फलना पंचायत में ये चीज का स्थिति है, तब ने सरकार इस पर निगरानी करेगा।
आए थे, बोले थे कि कचहरी को बनाया जाएगा, हम जीतेंगे तो कचहरी को।
और वहाँ वो सर्वे नहीं करेंगे तो क्या होगा?
आज पंद्रह साल से वो जीत रहे हैं, ये कचहरी बन ही रहा है।
हर पंचायत का एक टाका बनता है।
बोल रहे
कचहरी क्यों बनाना चाहते हैं लोग सब?
सुनिए सर, कचहरी
कचहरी पुराना
कचहरी का बनाने का क्या
हम लोग का पुराना है।
नहीं कचहरी समझा क्या कचहरी का मतलब ये हो कि कचहरी कचहरी जो है इसको अगर पूर्ण रूप से जीवित किया जाए तो हम लोगों से यहाँ से 12 किलो है सुनिए बारह किलोमीटर सदर प्रखंड पड़ता है Begusarai कि कोई भी काज काम करते हैं
कुछ मजदूर को काम मिल जाएगा और क्या होगा?
कर रहा है ठीक बोल रहा है।
ज़मीन का हो या कोई ऑनलाइन करना हो या फलना हो कोई भी चीज़ हो तो बारह किलोमीटर जाता है। अगर इनको पुनर्जीवित किया जाए तो हम लोगों को तो सहूलियत तो मिल सकता है बारह किलोमीटर तक जा सकते हैं।
भगवत सिंह और बोलते हैं क्या यहाँ हम हमको नहीं जिताएगा यहाँ Nitish Kumar को जिताया गया हमको नहीं यहाँ से जिताया गया।
हर चीज़ बहुत असुविधा है यहाँ पर।
ऐसा बोलते हैं भगवत सिंह।
बोगो सिंह बोलते हैं।
हाँ
तो
ऐसा बोलते हैं भगवत
स्वयं
वो तो खुद ही उस पार्टी में है
सिंह।
बताइए
ना, जेडीयू
हाँ।
स्वयं स्वयं।
अगर
में ही है ना।
जदयू में है वो बोलते हैं हमको तुम वोट नहीं दिया नीतीश को वोट दिया है ऐसे बोलते हैं।
हम उसको नीतीश को जिताते हैं तो वो तो खुद जीतेगा ना। नीतीश को हम वोट देते हैं तो वो भी जीतता है।
तो नीतीश नीतीश यहाँ करने आ रहे हैं कि बोगोये सिंह करेंगे? नीतीश करेंगे यहाँ?
तो बोगो सिंह बोलते हैं कि Nitish Kumar करेंगे, वो नहीं करेंगे।
हाँ वो आप लोग बोगो सिंह ये नीतीश को वोट दिए हैं अब नीतीश से जाकर जो लेना है
सुनिए मेन चीज़ जो बात सुनिए बोगो बाबू का नारा है कि आप लोग जितने भी सदस्य हैं सिर्फ़ नीतीश बाबू के नाम पर
सही बात है क्या?
वोट।
मतदाता देते हैं हमको नहीं देते हैं। उनका कहना हुआ। लेकिन मतदाता अपने मन मुताबिक किसी को चुनता है और देता है तब वो आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर भी अगले साल भी उनको सम्मानित किया गया कि बगल के हैं पड़ोसी हैं और पड़ोसी के नाते उनको दिया जाता है जाति के नाम पर नहीं दिया जाता है। पड़ोसी के नाम पर कि बगल के हैं हर काम में वो सहयोग देंगे इसीलिए हम लोग उनको विशेष ध्यान देते हैं। लेकिन दस साल तक जो है सो कोई काम किया ही नहीं।
दस साल तो कोई काम नहीं किया,
कोई काम पंचायत में कोई काम नहीं हुआ है। कुछ नहीं।
देखने भी नहीं आया।
नहीं, खाली इलेक्शन में आए हैं तकर बाद एको बार अबो नहीं किए।
क्या बोलते हैं इलेक्शन में आके?
इलेक्शन में आके खाली सबसे वोटिंग मांग लेते हैं बस हो गया, जीत जाते तो एको बार अबो नहीं करते।
तो जीतते कैसे हैं जब काम नहीं करते?
एप्लीकेशन लिया गया है।
वो तो बोलते हैं मतलब वो क्या बोलते हैं कि आप सब Nitish Kumar को वोटिंग दिए हमको नहीं दिए हैं। एक ही बोलते
हमको समझ मतलब नहीं नहीं, जब तुम कह रहे हो कि काम नहीं किए, तुम्हारा कहना है, तो वो जीतते कैसे हैं जब काम नहीं करते?
हैं। क्यों जीत जाते हैं Nitish Kumar की तरफ़ से क्योंकि सब यहाँ तीर छाप पर पड़ता है वही कारण जीत जाते हैं।
अच्छा, जीतते हैं Nitish Kumar के नाम पे, फिर कहते हैं कि
नाम पर जीतते हैं।
इसीलिए इसीलिए वो बोलते हैं हम।
Nitish Kumar को आपने वोट दिया है, हमको वोट नहीं दिया है।
वोट नहीं दिया।
ये लॉजिक हमको समझ नहीं आया, क्योंकि वो
हाँ इसीलिए वो बोलते हैं।
अच्छा एक
भी तो Nitish Kumar का ही नाम लेके वोट मांगते होंगे ना।
अभी भी मांग हो रहा है अभी भी हो रहा है प्रेजेंट हो रहा है ये बात नहीं प्रेजेंट में होता है।
इस बार क्या लग रहा है, कौन जीतेगा इधर
हम
अब इस
से?
लोग को तो लालू यादव का देख रहे हैं।
बार इस बार मैदान संघर्ष की ओर जा रहा है।
नहीं नहीं।
मतदाता अपना मत अधिकार का जो करेगा मतदान वो अपना सोच समझ
लालू यादव का हम देखें।
वो दस तारीख को पता चलेगा मैडम के किसको
कैंडिडेट को चुनेगा समझ गए? और दस को रिज़ल्ट होगा तो अपने आप पता चलेगा।
अरे हम पूछ रहे हैं कि लहर, हमको मत बताइए आप किसको वोट देंगे। होता है ना माहौल होता है, किसके नाम का माहौल है,
नहीं नहीं माहौल नहीं नहीं अभी माहौल जो है गाँव का माहौल अभी वर्चस्व नहीं पर कोरोना का लायक है।
वर्चस्व कोरोना के लागे नहीं पता चल रहा है।
दूसरी तरफ़ कोरोना का संपर्क में कोई आदमी कहीं नहीं जाता है।
किसके? हमको तो यहाँ पे कोई आदमी मास्क में नहीं दिखता है।
नहीं तो मास्क तो लगभग देहात है गमछा लगा के चलते हम लोग। ऐसे कर लेते हैं मार्केट में।
बस ऐसे कर लेते हैं, मार्केट जाते हैं, मास्क से बढ़िया हमको
तो आप कह रहे हैं कि कोरोना के कारण चुनाव का कुछ पता नहीं चल रहा था।
नहीं पता नहीं चलता है कि आपस में एक जगह नहीं बैठ रहा है।
हर साल आप लोग कैसे तय करते हैं? एक जगह बैठते हैं बैठते हैं।
बैठ करके तय करते हैं किसको देना जाए।
अच्छा कितना दिन पहले चुनाव से?
चुनाव से पाँच दिन छः दिन पहले, एक दो दिन पहले।
नहीं नहीं ऐसे ही एक महीना पहले ही डिस्कस जैसे टिकट मिलता है उसके बाद ही डिस्कशन होता है।
हाँ हाँ लेकिन अब की बार वो नहीं है। अब नहीं, अब की बार नहीं है,
आपकी बार नहीं हुआ डिस्कशन?
नहीं होगा अगर होगा तो होगा अभी तो नहीं हुआ है।
अच्छा पाँच छः दिन पहले वोटिंग से बैठ के बैठते हैं सब फिर डिसाइड करते
वो सब निर्णय हो जाता है।
हाँ।
हैं फिर पूरा गांव एक ही जैसा वोट दे के आता है।
हाँ।
हम्म हम्म हाँ वैसी हो होबे करता है।
अच्छा अच्छा।
अच्छा, एक चीज़ और है, सरकार भी जो है, नीतीश सरकार भी आए हैं, हम लोग बाढ़िया क्षेत्र में हैं, बाढ़ हो जाता है, सरकार ने कहता है कि छः छः हज़ार रुपया आपको खाता पर चला जाएगा। Rachiyahi पंचायत में पैसा ही नहीं आया, फसल चला गया। ये कहाँ की है सूल?
पैसा नहीं आया।
नहीं आया, कैसे आया वो भी खोल के बोल देते हैं। दस वार्ड है, कोई वार्ड में चालीस सदस्य को मिला, पैंतीस सदस्य को मिला, पचास को मिला, इसी तरह करके दे दिया, आधा अधूरा किया, उसके बंद कर दी, फसल चला गया, बाढ़ में हर घर में पानी प्रवेश कर गया। सरकार ने कहा था कि छः छः हज़ार रुपया आपके खाता पर चला जाएगा। बोगो बाबू भी उठे कि अब आवेदन दो, हाँ एप्लीकेशन दो, सा, सारे के सारे के एप्लीकेशन दे दिए, अभी तक कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं।
एप्लीकेशन दीजिए।
तो गरीब कहाँ जाएगा, मजदूर कहाँ जाएगा? मजदूर को रोजी रोटी मिलेगा तब न पाँच मुँह अंगुरी में जाएगा, और नहीं जाने के बाद मजदूरी नहीं करेगा तो भूखा बैठा रहेगा घरे में। बहुत समस्या है यहाँ पर।
ये जो <clears throat> आपने बताई समस्या, जैसे ये Rachiyahi गांव की पुरानी हिस्ट्री जिसकी वजह से आपके गांव में लोग अक्सर आते हैं इसकी कहानी पूछने के लिए कि सत्तावन में क्या हुआ था।
हम्म। हाँ, पूछने के लिए क्या हुआ था, यही बात
उसके बाद कभी Booth Capturing, तो जब दौर आया Booth Capturing का Bihar में, सब तरफ बूथ लूटे जाने लगे, या नहीं हुआ कभी?
नहीं हुआ, नहीं नहीं, यहाँ नहीं, यहाँ नहीं, नहीं, यहाँ नहीं। उन्नीस सौ सत्तावन के बाद स्वेच्छा से मतदान देते हैं, स्वेच्छा से जाते हैं और आते हैं, कोई कुछ नहीं,
अब तो खैर वो वो स्थितियां नहीं रही, लेकिन एक वक्त में जब थी, ठीक है, 2005 से पहले 2000 तक, तब भी नहीं हुआ।
नहीं रही। हाँ, नहीं नहीं, वो भी नहीं, तब भी नहीं, मैंने पैंसठ पैंसठ के बाद इधर कुछ होबे नहीं किया।
सही बोल रहे बाबा?
सही बोल रहे हैं।
फिर कभी आप लोगों के यहाँ नहीं हुआ Booth Capturing
नहीं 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 हुआ। यहाँ पर यहाँ पर ढंग को होबे नहीं करता। पहले हुआ था, पहले उस तरह का आदमी था और इतना जागरूक नहीं था।
हाँ,
अब पहले हुआ था जो ये वोट लूट करके यही कुआँ में गिरा दिया था बक्सा सहित।
पहले मतलब कहाँ पे है कुआं?
यही कुआँ है, ये कुआँ में बक्सा गिरा दिया।
अच्छा, वो जो ऊपर कुआं है, कब की बात है?
हाँ, वो उन्नीस सौ कितना रहे सत्तावन।
उन्नीस सौ सत्तावन
अच्छा, उसी सत्तावन वाले की बात कर रहे हैं। कौन?
जी जी,
अच्छा, किसी पार्टी का था, कौन से पार्टी वालों ने किया था?
दो पार्टी था यहाँ खड़ा हुआ,
हाँ हाँ, कम्युनिस्ट पार्टी और वो कांग्रेस,
कांग्रेस पार्टी।
क्रिश्चियन
किसके लोगों ने गिरा दिया था?
वही कम्युनिस्ट पार्टी लोग गिराया था।
इसी कुआं में?
हाँ कुआँ में गिराया था।
और आधा आधा कुआँ में फेंका, आधा आधा ले गया, बस यही बात था। सारे के सारे बक्सा नहीं गया। क्या यहाँ तो बूथ, एगो बूथ था और यहाँ से तीन किलोमीटर ज़मीन से राजापुर मछा बैलगाड़ी से गिराने के लिए यही बूथ पर आता था। अब तो हर गांव में बूथे बन चुका है, दो गो, तीन गो, चार गो, पाँच गो बन चुका है।
तो हर बार जब आप लोग
अभी वोट अभी वोट के बारे में पूछ रहे थे, लोग बोल रहा था लड़का बच्चा है। अभी गांव गांव में नहीं हर लड़का बच्चा है, कुछ लेन देन वाली बात हो जाता है, पार्टी उटी आता है तो हम उसको देंगे वोट, हम उसको देंगे वोट, हम उसको देंगे वोट। लेकिन यहाँ पर से सेवेंटी परसेंट वोट है Nitish Kumar का। आ इस बीच में जो कुछ लोग हैं इधर उधर पाँच परसेंट दस परसेंट जो वोट नहीं देने वाले हैं लड़का बच्चा, वो भी उसको लेकर खड़ा होकर के आदमी हो जाता है, जमा हो जाता है, तो उसको हम लोग क्या देखेंगे, जाओ खड़ा कर लो।
क्या किए इतना आप क्या ऐसा कामकाज देखते हैं आप Nitish Kumar का कि आप कह रहे हैं?
Nitish Kumar का काम ठीक है, नरेंद्र मोदी का काम ठीक है।
नल, न, घर हर घर नल वाले बोल रहे हैं, नल बिजली बोल रहे हैं,
अभी नहीं नल बिजली तो जो बिजली जो है ना, बिजली है ही है, नलों वाला दिया है, अभी चालू और नहीं किया है, लगाया है नहीं टोटी वोटी, और बाकी बात सब ठीक ही है।
यहीं तक लगा।
बाकी बात सब क्या ठीक है?
तीस साल पहले तीस साल पहले जो स्थिति खराब था, हाँ हाँ पूरा खराब था, इस गांव का पूरा खराब था स्थिति, रोड नहीं था।
अच्छा अच्छा, थोड़ा बताइए कैसा खराब था, कितना खराब था?
हमारे दीरा में जितना भी खेत पथार था उधर से घास काट कर नहीं लाता था, मक्का नहीं लाता था। अभी रोड बन गया है तो वहाँ पर से डायरेक्ट ट्रैक्टर जाता है, चलाता है फसल। तो मेन फसल जो चलाता है जीवन को लिए, वो न बचा हुआ, वो रोड बनना चाहिए। आ एगो हमको एगो घर दे देगा, चाहे हमको नौकरी दे देगा, भर गाँव में आग लगा देगा तो वही नेता हो गया। पाँच गो नेता, पाँच गो आदमी चुन लेगा लुच्चा लोरा को, उसको नौकरी चाकरी दे देगा तो कहेगा बहुत दे दिया। जो सबको फायदा हो वो काम न होना चाहिए। अभी वर्तमान में जितना भी लेटरिन बाथरूम दे दिया, गरीब आदमी का गांव था, लेटरिन बाथरूम जाता था, लेडीज़ को तंग करता था खेत वाले। अभी जो बोल हाँ हाँ बदतमीजी करता।
मतलब बाहर शौच के लिए जाती थी तो लोग बदतमीजी करते थे।
अब हो गया सब अपना सुरक्षित से रहती है घर में, लेटरिन बाथरूम सब चीज़ जो जहाँ जिसको मिल गया है है अपना। जहाँ देर होता है Nitish Kumar, Nitish Kumar लालू यादव जो कुछ किया किया, उसके बाद पंद्रह साल Nitish Kumar है, Nitish Kumar है तो जहाँ तक हुआ तहाँ तक बढ़िया किया है। अब कुल के कहेंगे घर में रोटियों बना के दो तो
पाँच साल क्या किए? ये पाँच साल कुछ नहीं किए अगले। ये पाँच साल तक का अभी तो कुछ नहीं किए किए हैं। जो किए से पह, पाँच साल पहले किए, ये दस साल समझिए कुछ नहीं किए हैं।
आप बताइए, ये कह रहे हैं कि
पहले छात्रवृत्ति आ जाता था समय पे, अब छात्रवृत्ति नहीं आता है समय पे। पहले स्कॉलरशिप मिल जाता था समय पर, अब वो भी नहीं मिलता है। टेन पास किया दस हज़ार मिलना चाहिए पहले, तो अब मिलता है दो साल बाद। ऐसे में कैसे होगा?
आप बताइए, कह रहे हैं कि शुरुआत के पाँच साल किया फिर दस साल नहीं किया।
अभी शुरुआत में था ना, तो अभी अभी सरकार के भी उस ऊपर दबाव है। एक लड़ता है उधर नरेंद्र मोदी परेशान है, पाकिस्तान से चीन से परेशान है, उसको भी प्रभाव पड़ेगा देशे पर
कैसे? पाकिस्तान और चीन का यहाँ पे क्या कनेक्शन है सरकार से?
सरकार पूरा कनेक्शन है। यदि वो पाकिस्तान हमारा भारत पर पड़ जाएगा तो भारत पर नंगा हो जाएगा, दस गो जिला को तहस नहस कर देगा तो हमारा भारत के नहीं गया, हम खाली गाँव में लेकर रहेंगे, हमारा भारत के नहीं गया, हिंदुस्तान के गया।
नहीं, हमको ये बात समझ नहीं आया। आपने कहा कि पाकिस्तान और चीन का मामला अभी Bihar सरकार के कामकाज को कैसे प्रभावित कर सकता है?
सेंट्रल से यदि नहीं देगा उसको तब उतना व्यवस्था नहीं करेगा। तो
आपका कहना है कि सेंट्रल इसलिए पैसा नहीं दे रहा है क्योंकि वो पाकिस्तान और चीन से तंग है।
हाँ हाँ तंग है, कोरोना वायरस से तंग है, इसलिए नहीं दे रहा अभी।
अभी क्या है, ये पाँच साल से यही दस साल से हो रहा है।
तो अभी मतलब हमेशा से कोरो मतलब कोरोना तो अभी आया है।
अभी आया है।
आपका कहना है चीन पाकिस्तान हमेशा ही तंग कर रहा था दस साल से?
तंग तो तंग तो शुरू से करता है, लेकिन इधर तो कोरोना से पहले कुछ दिन पहले से वो तंग शुरू कर दिया है भारत को।
तो काम जो कह रहा है कि शुरुआत के पाँच साल काम किए, फिर दस साल काम नहीं किया, उसका कहना है। आप ही के गांव का एगो लड़का बच्चा है, तो आप बताइए।
हाँ लड़का बच्चा कह रहा तभी उन्नीस बीस थोड़ा वो साल दस साल किया तो रफ्तार से काम किया, ये पाँच साल के अंदर में नॉर्मल स्थिति से
पहले आपका कहना है रफ्तार से काम किया, ये पिछला पाँच साल जो था उसमें नॉर्मल काम किया।
हाँ नॉर्मल काम किया है।
अच्छा, ये कह रहे थे चीन पाकिस्तान, तुमको भी यही लगता है कि चीन पाकिस्तान मुद्दा है, कारण है कि काम नहीं हो पा रहा है?
चीन चीन पाकिस्तान क्या इसमें मुद्दा रहेगा? इसमें विद्यार्थी लोग को कुछ नफ़ा होना चाहिए, जैसे कि रोज़गार मिलना चाहिए, उसको जॉब मिलना चाहिए। ये पढ़ लिख ले लिए हैं, यहाँ घूम रहे हैं सड़क पे, लल्ला मक्ती, किसी को कोई काम नहीं है, अपना घूमते हैं, रहते हैं। और सरकार को क्या इसमें चीन पाकिस्तान का कोई अथी है नहीं, अपना है सेना बहाली करे, अपना जो वो होते हैं सब अपना पोस्टिंग पे जाएगा तब उन चीन से मुकाबला सरकार तो नहीं करेगा। यहाँ सेना लोग जाएंगे वो करेंगे ना, सेना को बहाली नहीं करेंगे, सेना रखेंगे अपने साथ, सेना रखेंगे विधायक को, जो उसके साथ कोई काम नहीं है। विधायक में क्या एक सेना देगा तो बहुत हो गया, यहाँ चार चार सेना अभी लेके चल रहा है।
कौन सेना लेके चल रहा है?
सेना मतलब वही हुआ, Bihar पुलिस को लेके चल रहा है, कोई हुआ गार्ड हुआ उसका कि नहीं हुआ, सब विधायक लेके चल रहे हैं, सब नेता लोग चल रहे हैं। नेता लोग आते हैं तो जितना सेना वहाँ नहीं है, बॉर्डर पे नहीं है, उतना सेना रहते हैं उनके साथ, सिक्योरिटी के, हाँ उनके सिक्योरिटी में रहते हैं।
सिक्योरिटी की बात कर रहे हो?
उतना क्या वो सेना हम लोग उसका सुरक्षित नहीं कर सकते हैं क्या? वही कर सकते हैं।
इधर से वैकेंसी की आवाज़ आ रही है, कौन बोल रहा है वैकेंसी के बारे में?
जी मेरे भैया जी बोले।
बोलिए बोलिए, आप क्या कह रहे हैं? वो बोल रहा था सेना की बात कर रहा था, पीछे से आवाज़ आ रही थी कि वैकेंसी की बात करो, तो वैकेंसी में क्या?
वैकेंसी का क्या आप तो जान ही रहे हैं Bihar में। जो भी वैकेंसी रोहित कुमार
नाम क्या हुआ आपका? क्या काम करते हैं रोहित जी?
पढ़े लिखे बेरोजगार हैं
कितना पढ़े?
ग्रेजुएट हैं।
ग्रेजुएट। यहीं Bihar से किया?
हाँ ये Bihar से हैं Bihar Bihar.
फिर नौकरी की कोशिश की, कहाँ ट्राई किया, किस चीज़ में?
Bihar पुलिस में ट्राई किया रेलवे में ट्राई किया हर जगह ट्राई किया। कभी रिज़ल्ट हो जाता है तो मेरिट में जाते जाते छट जाते हैं। अभी तो कितना साल से वैकेंसी नहीं आया। अभी जो लेटेस्ट वैकेंसी हम आपको बता दें कि जो Bihar पुलिस का चार सौ पंचानवे वैकेंसी आया था, उसमें लगभग सात लाख स्टूडेंट भरे हैं। बताइए कि कहाँ बच्चा का जॉब कहाँ होगा? रेलवे जो नौकरी दी थी डेढ़ लाख वैकेंसी जो पूरा भारत में इससे ज़्यादा वैकेंसी कभी नहीं था। आप बताइए कि कितना बच्चा उसमें ज्वाइनिंग किया है और उसके बाद वैकेंसी कितना आया है। चार साल से कोई वैकेंसी फिर अभी आया ही नहीं है।
हर साल हर हर साल छः लाख सात लाख बच्चा बैठता है टेंथ एग्ज़ाम में हर कोई एग्ज़ाम में। और उसका वैकेंसी रहता है दो लाख एक लाख पचास हज़ार ऐसे में कैसे होगा? विद्यार्थी कहाँ जाएगा?
बताइए इसके सवाल का क्या जवाब है? फिर से चीन पाकिस्तान बोलिएगा।
नहीं, चीन पाकिस्तान नहीं, चीन पाकिस्तान जो अब अभी अभी माहौल जो है, ये माहौल लेकर बोले जो अभी परेशान जैसे सरकार है, इसमें जितना भी कोई मांग डिमांड जो कुछ भी है, कमी है, कुछ घर में है तो एक भारत के पूरे मालिक हैं नरेंद्र मोदी। नहीं सही।
आपने इन युवाओं के, अपने गांव का जो लड़का लोग है आप लोग का नौजवान, उसकी बात का जवाब नहीं दिया। वो तो बोल रहा था अभी, जैसे आप कह रहे थे कि कोई बात नहीं, ऊंच नीच कम घटी होता रहता है, तो रोजगार जरूरी है क्या?
रोज़गार तो ज़रूरी है ही है, रोज़गार तो ज़रूरी है। ये लड़का बच्चा की दो ठो बच्चा को हम अपने पढ़ा करके यहाँ से आंध्र प्रदेश से, वो चंडीगढ़ में है, अभी जम्मू कश्मीर में है हमारा लड़का।
क्या किस चीज़ में है?
वो मेडिसिन दवाई को चेक करता है, जितना तैयार होता है सो।
अच्छा, किसी दवा कंपनी में है।
हाँ, दवा कंपनी में है। हाँ, दूसरा बच्चा बम्बई में था, जिंदल कंपनी में था, भारत को जिंदल कंपनी उसमें चलाया, लॉकडाउन हो गया उसमें, फिर गाड़ी उड़ी मिला नहीं उधर जाने के लिए।
अच्छा, दूसरा बच्चा?
फिर सुनते हैं कंपनी के अंदर में कोरोना वायरस इतना हो गया कि बंद कर दिया।
तो उसका सैलरी नहीं आ रहा है अभी, वेतन तो नहीं आ रहा होगा।
नहीं सैलरी नहीं सैलरी नहीं आ रहा।
कितना कमाता था छोट दूसरा बेटा?
वो अठारह हज़ार का महीना देता है।
अठारह हजार। तो अभी उसका काम धंधा तो पाँच छः महीना से ठप है,
हाँ बंद, हाँ छः महीने का आठ महीने से बंद है।
तो कैसे काम चल रहा है घर का?
अब घर पर खेती गृहस्थी करते हैं यही से उसी तरह से।
कितना खेत है आपको?
अपना खेत नहीं है, ठेका बटा दो बीघा करते हैं।
वो जो बटईदारी होता है वो करते हैं, आप बटैया पे खेत लेते हैं।
हाँ हाँ बटे हाँ बटैया।
क्या होता है बटैया का हिसाब किताब? पचास पचास होता है कि साठ चालीस होता है?
नहीं नहीं, एक बीघा में मतलब कि पंद्रह मन सोलह मन अनाज लेता है।
नहीं नहीं, जिसका ज़मीन है वो कितना लेता है, आ, आप कितना लेते हैं?
ठीक है। हम्म। उसको फिफ्टी फिफ्टी नहीं करते हैं हम लोग, ठेका पर ले लेते हैं। साल में एक एकड़ में माने कि जे बीस मन पंद्रह मन अठारह मन के बीघा पर जैसा खेत रहता है वैसा करके ले लेते हैं, अपना खेती करते हैं।
उसको पैसा देते हैं या फसल में हिस्सा देते हैं?
पैसा भी ले लेता है या फसल मांगता है जो हमको अनाज दे दीजिए तो अनाज ले लेता है। कुछ आदमी कहता नहीं हमको पैसे चाहिए, पैसे दे देते हैं।
मुनाफा कुछ बचता भी है?
हम बचता है
आज जब सूखा वूखा आए या बाढ़ में बह जाए तो नुकसान किसका होता है?
नक सब नुकसान हो गया हमरा।
आपका नुकसान होगा।
हाँ मुनाफा हो गया उसको, वो अपना रसीद दिखा करके कुछ निकाल लिया अपना पैसा। हमको तो रसीद पास में है नहीं।
बटेदार को देता है सरकार, अभी सोयाबीन में नहीं दिया है, जो कि सोयाबीन यहाँ ज़्यादा बुना जाता है, सोयाबीन वाला को रोक लिया है। फसल बीमा में दिया था कुछ कुछ को दिया, बटेदार को दिया था, और जिसका अपना है पर्सनल जो रसीद लगा किया ऑनलाइन उसको अभी नहीं मिला है। और जो सोयाबीन बुना है सोयाबीन वाला को भी नहीं मिला है। लमसम सबका दस पंद्रह हज़ार ऐसे ही है, सब उतना ही खेती करते हैं तो क्या सबका बिल उतना आते हैं, लेकिन अभी तक उसका खाता में रुपया नहीं आया है।
वो अभी जो चल रहा था किसान को लेकर जो नया बिल आया है उसके बारे में कुछ जानते हैं आप लोग?
यहाँ उधर हम टीवी में देखे हैं किसान आंदोलन आंदोलन चल रहा है उधर। तो हाँ, लोग लोग का कहना है कि हमको मुआवजा दीजिए फसल का, इसलिए किसान मर रहा है फांसी लगा करके, कोई कुछ करके कर रहा है।
क्या है वो कुछ पता है?
हम लोग के इधर उस तरह के नहीं हुआ है। थोड़ा बहुत मैंने जो खेती पेती हम लोग किए हैं, फसल क्षति हुआ है, मांग डिमांड किए हैं, भर के दिया है आदमी। सरकार देने का मन होगा देगा, नहीं देने का मन होगा देगा। यहाँ पर
सरकार का देने का मन होगा तो देगा, नहीं होने
दो बार भरा हुआ है, जैसे कि हर रबी और खरीफ होता है तो रबी खरीफ दोनों भरा हुआ है, ऑनलाइन अब होता है।
मुआवजे का ना कि हमारी आपकी फसल खराब हो गई, इतनी फसल इतना लागत सब।
हाँ, मुआवजे का अब ऑनलाइन है। हाँ हाँ, ऑनलाइन सरकार करवाते हैं, जैसे कि सरकार करवाए, किसान उतना है भरते हैं, चौबीस लाख पच्चीस लाख भरते हैं, लेकिन वहाँ से जब पेमेंट का लिस्ट आता है तो तीन लाख किसान को आता है। वो मान के चलिए कि उन्नीस लाख किसान बीस लाख किसान को तो नहीं आएगा खाता में। अब क्यों नहीं आता है पता नहीं, लेकिन तीन लाख उन्नीस लाख को भरा गया, तीन लाख को किसान के खाते में रुपया आया, बाकी को नहीं आया। जैसे सोयाबीन ले लिया, बोला सोयाबीन वाला को नहीं दिए हैं अभी, सोयाबीन वाला क्यों नहीं दिए? सोयाबीन वाला खेत नहीं डूबा है, उसका भी डूबा है, उसका भी फसल बर्बाद हुआ है, उसको मकई से तो ज़्यादा मुआवजा मिलना चाहिए, वो भी कुछ नहीं मिल रहा है सरकार से, कुछ नहीं मिल रहा उसको।
आप बोले कि सरकार को भर के दे दिए हैं, मन होगा तो देगा, नहीं मन होगा तो नहीं देगा,
हाँ क्या, क्या कहते हैं यहाँ
तो
क्या
पर यहाँ पर
ऐसा क्या ही दिया है, करा का है कि हम मन होगा तो तब ऐसा उसको नहीं देना चाहिए साइट की हाँ आप ये काम करिए आपको मिलेगा।
मतलब है इसका?
ऐसा तो उसको नहीं करना चाहिए।
जैसे अब तीन लाख का मिला तीन लाख का मिला कुछ आदमी को नहीं मिला तो कहाँ कोई कुछ कर दिया चाहे कोई आया नेता लीडर कहने के
अगर दे दिया तो देना चाहिए।
आप बहुत संतोषी आदमी है क्या?
लिए कुछ। क्या क्या
मतलब आप बहुत शांत संतोषी, मतलब जिसको कहते हैं मोक्ष प्राप्त व्यक्ति हैं क्या? कि मतलब ठीक है, जो हो रहा है हो रहा
अभी उनतीस लाख फॉर्म गिरा है खरीफ वाला में।
क्या करें क्या करेंगे?
है, मिल गया मिल गया।
बेसी छटपटाने से अब धरना दे देंगे अनशन करेंगे रोड पर जा करके। अभी देखिए धरना दे दिया है लोग को जितना भी फ़सल उसल के ले करके वहाँ फेंक दिया। एक बार दूध वाला के देखे उधर दिल्ली पंजाब की तरफ़ राजस्थान की तरफ़ टीवी में हम देख रहे थे दूध का टंकी खोल दिया।
कहाँ कहाँ कहाँ?
ठीक है यदि उसको बहुत गुस्सा था तो बांट देता किसी को और वो सरकार को दिखाया कि क्षति कर दिया तो सरकार दिखाया।
जैसे उन्होंने दूध अपनी सब्जियां या अपना दूध सड़क पे जाके फेंक दिया था, उसके बारे में कह रहे हैं आप?
हाँ रोड पर देखते हैं बहुत फेंकता है। हाँ फेंक दिया। हाँ उसको बारे में बोल रहे हैं। तो गुस्सा दिखाया सरकार पर सरकार नहीं दिया ठीक है नहीं दिया। तो क्षति तो कर दिया तुम तुम तो और क्षति कर दिया तुम तो देशद्रोही हो गया। तो खेत का फ़सल ला करके सरकार को गुस्सा पर किसी को नहीं दिया गरीब को नहीं दे दिया और रोड पर फेंक दिया। दूध को टंकी बहा दिया। किसी को बांट देता है एक लोटा एक लोटा जाओ गुस्सा पर हम बांटिए देते हैं तुम नहीं, नहीं दिया हमका दूध का दाम नहीं बढ़ाया तो। ये कौन गुस्सा?
पर अगर उसने बांट दिया होता, मैं उनका समर्थन नहीं कर, वैसे नहीं कर रही हूँ कि बहाना सही था कि फेंकना सही था, पर अगर उन्होंने नहीं बहाया होता दूध सड़क पे या सब्जियां अपनी नहीं फेंकी होती खराब स्थिति दिखाने के लिए, तो आपको पता चलता कि मतलब आप टीवी पे देखते कि उनका ये ये गुस्सा है, उनकी ये ये मांग है और इस गुस्से में उन्होंने ये किया है।
आंदोलन कोई चीज़ के अभी जो अभी जो कर रहा है अभी के युग में नाइन्टी परसेंट विवेक ही उड़ गया है। खाली अपना सुविधा खोजता है अपना डिमांड खोज रहा है अपन सुविधा खोज रहा है गांव किधर चल गया देश किधर चल गया खोज रहा है। लेकिन कुछ धरती पर आदमी है जैसे कि जिस संतुष्ट में रहता है। यदि वो बांटता ऐसे कि सरकार का ऐसे धरना दे करके ऐसे उसको लगाव करता कि जो हमको दीजिए इसको दाम बढ़ाइए। ऐसे दूध बढ़ा देंगे तो तुरंत बढ़ा देगा कल ही दाम। आज हमको नहीं दिया खेत में फ़सल का दाम नहीं दिया सरकार।
यहाँ के पे दूध का क्या, गाय के दूध एक लीटर दूध का क्या रेट चलता है?
यहाँ पर सेंटर में लेता है उनतीस रुपया में।
उनतीस रुपया में कौन सा सेंटर?
सेंटर जो बरौनी डेयरी है।
जो सुधा डेयरी है वो लेता है उनतीस रुपया। अच्छा, आप बाकी बेचता कितना रुपया में है सुधा?
गांव गांव वो अपना छत्तीस रुपये के
बेचता है।
चालीस रुपये में एक लीटर बेचता है।
हाँ सुधा का रेट चालीस रुपया है लेकिन यहाँ से उनतीस रुपये दूध खरीदती है सुधा।
अच्छा, गाय का उनतीस रुपये की भैंस का भी वही रेट है?
गाय के गाय भैंस के तो फैट पर लेता है फैट जितना उठता है।
अब भैंस का क्या रेट है?
से लेता है चौंतीस छत्तीस।
चौंतीस छत्तीस यहाँ से लेता है, बेचता कितना है?
पचास।
अच्छा, पचास रुपए में बेच।
भैंस का दूध पचास।
कितना दूर जाते हैं आप लोग सेंटर पे दूध पहुंचाने के लिए?
हम लोग का तो सेंटर यहीं है, नज़दीक में ही है,
अच्छा अच्छा, गांव में ही है।
गांव में ही है सेंटर।
अच्छा, वो हर दिन कैसे लेते हैं, इकट्ठा करते हैं? जैसे भोर सांझ इकट्ठा करते हैं?
हाँ, सुबह शाम आते हैं, यहाँ से भी ले जाते हैं, फिर या, या दूध हो तो सेंटर पर जाकर खुद भी जो किसान है वो जाकर वहाँ दे देते हैं।
अच्छा, तो इससे कमाई होती है घरों में?
हाँ,
यहाँ पे पशु पालते हैं ज़्यादा संख्या में या बस अपना अपना खपत के हिसाब से है?
ऐसे इस गांव में सबसे ज़्यादा मजदूर हैं, किसान कम हैं, क्योंकि किसी के पास अपना जो है खेत ज़्यादा है नहीं, तो ज़्यादातर लोग मजदूरी करते हैं। ठीक है, और जो भी है अपना मजदूर है, गाय वो रखे हुए है तो अपना जो दूध होता है सेंटर उंटर में जाके नपा के अपना किसी तरह से जीविका चला रहे हैं। अभी तो खैर इस लॉकडाउन के कारण बहुत स्थिति ख़राब हो गई है गांव की। इससे पहले थोड़ा बहुत ठीक भी था, अभी आर्थिक स्थिति पूर्ण रूप से चौपट हो गया है। और सरकार का जो रवैया है वो तो हम क्या देखेंगे, हर कोई देख रहा है। ना नौकरी है, जो चाहे वो प्राइवेट जॉब करने वाले हो, मजदूर हो। अभी हम बताते हैं Begusarai जो है नगर निगम के पास या कहीं भी चौक चौराहे पर जो लेबर जाकर इकट्ठा होकर कहीं काम ढूंढने के लिए जाते थे, अभी काम भी नहीं मिल रहा उनको। किसी तरह से अपना घर चल रहा है, बहुत स्थिति ख़राब है। और हमारे गांव का तो बहुत ज़्यादा स्थिति ख़राब है। यहाँ के जो विधायक हैं, अभी जो चुनाव चल रहा है, बोगो सिंह विगत पंद्रह साल से विधायक हैं, और पर्सनली हमारे गांव में तो उनका दिया हुआ कुछ नहीं है, हमारे मोहल्ले में दिया हुआ कुछ नहीं है।
बोगो सिंह,
इसलिए सरकार ना ठीक थी ना है, और अब भविष्य में क्या होता है ये इस बार चुनाव होने के बाद पता चलेगा।
क्या लग रहा है इस बार कौन आएगा?
अभी ये कहना तो मुश्किल है कि कौन आएगा, लेकिन इधर मटिहानी विधानसभा से जो है इधर बोगो सिंह का स्थिति अभी बहुत ख़राब है, बहुत दयनीय है स्थिति।
किसकी उनके उनके मुकाबले किसकी बेहतर दिख रही है स्थिति?
अभी यहाँ एक हमारे निर्दलीय उम्मीदवार हैं अमरेश राय, उनका दावेदारी बहुत ही ज़्यादा है हर क्षेत्र में। और यहाँ जो भी, वैसे तो मटिहानी हो या Begusarai हो, जो भी पार्टी है, पार्टी हमेशा फॉरवर्ड कास्ट को ही टिकट देती है। आप विगत चार पाँच दो तीन जो पीरियड्स हुआ है पाँच पाँच साल का, आप उठा कर देखें तो कोई भी पार्टी हो हमेशा वो फॉरवर्ड को ही टिकट देती है, बैकवर्ड को टिकट ही नहीं देती है। और उसके बाद जीत जाते हैं, उनका कहना होता है कि आप तो Nitish Kumar को वोट दे रहे हैं, चूँकि Nitish Kumar बैकवर्ड हैं, आप तो हमको वोट देते नहीं हैं, तो हम क्या करेंगे आपके लिए। और बोगो सिंह कहते हैं, हाँ।
ये बोगो सिंह कहते हैं, लोगों ने बताया। ये कैसे हो सकता है कि वो अपनी ही पार्टी के नेता के नाम पे वोट मांगते हैं? जेडीयू में ही है ना बोगो सिंह, जेडीयू Nitish Kumar के नाम पर ही वोट मांगने आते हैं, फिर चुनाव बाद ये कैसे कह सकते हैं कि आपने तो Nitish Kumar को वोट दिया था तो हम काम नहीं करेंगे?
हाँ, जेडीयू से ही हैं, एकदम मांगना तो।
ये हमको पच नहीं रही है बात।
देखिए ये उनका कहना है, ठीक है, अब हर कोई जा जाकर तो उनको क्या कहेगा। आप देखिए वो ऐसे दबंग आदमी हैं और कोई उनको जाकर कुछ कह नहीं सकता है।
उनके ऊपर कुछ हत्या के मामले भी चल रहे हैं, कुछ दर्ज थे और ड, कुछ डकैती के मामले भी थे, आ, पर कुछ अभी फ़िलहाल साबित नहीं हो पाया।
बहुत सारे दर्ज थे, हाँ, लेकिन फिलहाल फिलहाल नेता का तो आप जान ही रहे हैं कि सिर्फ सिर्फ उनके ऊपर चार्ज लगा हुआ रहता है, कभी भी मर जाते हैं लेकिन वो साबित नहीं हो पाता है। अब एक आध कोई साबित हो गया तो हो गया, नहीं तो साबित लंबी चलते रहता है वो। ठीक है, बहुत सारे चार्ज हैं लगे हुए।
आपने कहा दबंग आदमी है, दबंग से हम क्या समझें?
दबंग से जो दबंग का मतलब होता है आप वही समझिएगा कि दबंग का
हमको बताइए तो थोड़ा दबंग का क्या मतलब होता है?
दबंग का मतलब यही होता है कि मान लीजिए कि जिस एरिया में वो हैं उनका अपना वर्चस्व है, अपना रुतबा है। अब हम उनको कुछ नहीं बोल सकते हैं, क्योंकि अभी भी मटिहानी में और Begusarai में, मैं जहाँ से हूँ मैं वहाँ का बात बोलूँगा कि मटिहानी में अभी भी ये स्थिति है कि फॉरवर्ड कास्ट के जो भी लोग हैं बैकवर्ड को अपने से नीचे समझते हैं।
आप कह रहे हैं कि ये जाति व्यवस्था जो जाति वो बनी हुई है वो अभी भी है, भेदभाव है आप कह रहे हैं, कैसे, किस तरीके का बताइए?
अभी भी है, हमेशा है और रहेगी। अब देखिए वो इस तरह से जो फॉरवर्ड कास्ट के लोग हैं, ठीक है, और जो बैकवर्ड कास्ट के लोग हैं, कभी भी फॉरवर्ड वाले बैकवर्ड का वैल्यू कभी नहीं देते हैं। और वोट की तो बात ही अलग है, बैकवर्ड फॉरवर्ड को वोटिंग कर सकते हैं, लेकिन फॉरवर्ड कास्ट के लोग कभी बैकवर्ड वोटिंग करेंगे नहीं। आज भी हम जाते हैं, बहुत सारे ऐसे जगह हैं, हालांकि हमारा गांव उससे कुछ बेहतर है, ठीक है, बैकवर्ड में हम डेवलपर बैकवर्ड हैं, ठीक है, हम जाते हैं तो हम लोग को थोड़ा बहुत इज्जत मिलता है, लेकिन बहुत सारे ऐसे भी अभी भी बैकवर्ड गांव हैं जहां अभी भी फॉरवर्ड के पास जाने के बाद उनको कुर्सी नहीं दिया जाता है बैठने के लिए। आप खड़े हैं तो खड़े रहिए, ढंग से बात नहीं किया जाता उनके साथ, सही बिहेवियर नहीं किया जाता है। बहुत सारी समस्याएं हैं इस तरह की।
कभी आप लोगों को ऐसा झेलना पड़ा?
हमें नहीं, लेकिन हम लोग के जो पूर्वज थे उनको तो झेलना पड़ा है।
पूर्वज, उसके बाद तो स्थितियां बदली हैं या अभी भी वैसी आप कह रहे हैं?
नहीं, हमारी पर्सनली हमारी, हम अपने अगर खुद पर लें तो हमसे, मेरे साथ नहीं हुआ, लेकिन हमारे जो साथी हैं उनके साथ तो हुआ है, अभी भी होता है, अभी भी हो रहा है।
अभी भी हो रहा है, बैठने नहीं दिया जाता बराबरी में।
बैठने सही से बर्ताव नहीं किया जाता है, ये सारी समस्याएं चलती रहती है और अभी समस्याएं हैं, समझे। तो इसलिए हम लोग जो भी हैं और हमारा सारा गांव अमरेश राय को सपोर्ट कर रहा है, बहुत सारे कारण हैं।
ये बोले चचा बोले कि वोटिंग से तीन चार रोज पहले बैठ के मिलेंगे। एगो चचा दो दूसरे थे चले गए अभी बाबा, वो बोले कि वोटिंग से तीन चार रोज पहले मिल के बैठेंगे, फिर सब डिसाइड करेगा, बात करेगा, फिर जहाँ पे तय होगा पूरा गांव का लोग सब जहाँ तय करेगा वहीं पे जाके सब पूरा गांव वोट दे देगा। ऐसा होता है क्या कि पूरा गांव एक ही इंसान को, एक ही पार्टी को?
न, न, हाँ, वोट तो देगा, पूरा गांव एक ही इंसान को वोट देगा और देता भी है। अभी से मैं आपको बता दूं, जो पिछले पाँच साल का जो हमारे गांव का इतिहास रहा और जिसको वोट पड़ा, सिर्फ जेडीयू बोगो सिंह को पड़ा था, ए टू जेड वोट उनको ही पड़ा था। लेकिन पिछले पाँच साल में उन्होंने हमारे गांव के लिए कुछ नहीं किया।
आप जब पिछले चुनाव के वक्त 2015 के चुनाव के वक्त आप यहाँ थे, गांव में भी थे?
मैं वोटर था, मैं वोटर खुद था, मैंने वोट भी डाला है।
अच्छा, हमको थोड़ा उस गांव की मीटिंग के बारे में बता पाएंगे क्या, जहाँ पे सबने बैठकर, कौन सी जगह थी, ग्राम पंचायत का भवन था या किसी का दालान था?
यही हम लोग का ये ग्राउंड है, ठीक है।
अच्छा, जहाँ पे मंदिर है, मंदिर वाला
हाँ मंदिर है, यही बड़ा ग्राउंड है, यही हम लोग का मीटिंग हुआ था।
यहाँ पे होता है। अच्छा, कैसे होता है कि अच्छा फलाने दिन पूरे गांव में होता है कि इस दिन आके सब मिल के बैठ जाएंगे?
हाँ हाँ, जो जो बुजुर्ग हैं, समझदार हैं समाज में लोग, उनको बैठा के बात कर लिया जाता है, ये करना है, इसको वोट देना है, ये हमारे समाज के लिए हित के लिए सोचेगा, तो इस तरह से वोटिंग हो जाता है।
अगल बगल में भी यही सिस्टम है, ऐसे ही होता है?
अब अगल बगल की तो बात हम कर नहीं,
मतलब जैसे शहर का पैटर्न अलग होता है, वहाँ पे इतना ज़्यादा एका नहीं होता लोगों में।
वो कारण है गांव में चूँकि एकता बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है। अब शहर में तो एक घर ये है, सामने बगल वाले को पहचानते तक नहीं। यहाँ तो गांव के उस कोना में किसी का घर है, उस कोना में कुछ होगा, सब सभी को जानते हैं। तो इसलिए एकता के कारण हम लोग जो है एकजुट होकर एक जगह मतदान करते हैं।
तो पिछले बार ये नहीं बात हुई थी क्या कि पिछले पाँच साल में बोगो सिंह का कामकाज कैसा था, तब संतुष्ट थे? पिछले बार संतुष्ट थे आप लोग?
देखिए एक चीज़ बताते हैं हम आपको, संतुष्ट संतुष्ट तो कभी नहीं थे, ठीक है, लेकिन वो हो जाता है ना, आप चुनाव को कास्ट से अलग नहीं रख सकते हैं। चुनाव है कास्ट वाइज होगा ही, तो हर कोई चाहता है कि मेरे वर्ग का जो है मुखिया बने, ठीक है। तो हर कोई यहाँ भी, चूँकि यहाँ कुर्मी का तादाद ज़्यादा है, तो सब यहाँ नहीं देखता, सब ऊपर देखता है कि मुख्यमंत्री जो हमारे राज्य का वो कुर्मी है, तो इस कारण से वोट अपना डाल देता था। और इस बार भी अगर ये खड़ा नहीं होते तो कहीं ना कहीं ऑप्शन वही था, चूँकि बैकवर्ड कास्ट से तो कोई इधर कैंडिडेट है ही नहीं, कभी खड़ा होता ही नहीं है, तो वोट डाले तो किसे डाले।
अच्छा, मतलब चूंकि कुर्मी वोटर हैं और जात को अलग नहीं रख सकते, इसलिए वो एक फैक्टर होता है।
आप फैक्टर हमेशा से रहता है, आप देखिए चाहे कोई पार्टी हो, ठीक, आप बीजेपी रख लीजिए, आप बीजेपी बताइए कि कितना बैकवर्ड को वो टिकट देती है।
क्या
आप हर जगह देखिए, ज़्यादा से ज़्यादा उसका सेवेंटी एट्टी परसेंट जो है फॉरवर्ड कास्ट का ही टिकट वो देती है बीजेपी। चूँकि हमारा तो क्षेत्रीय मुद्दा है, जब वो राष्ट्र की मुद्दा होगी तब हम उस पर बात करेंगे, लेकिन जो क्षेत्रीय मुद्दा है उसमें बहुत परेशानी है, चाहे वो शिक्षा को लेकर हो, स्वास्थ्य को लेकर हो, नौकरी को लेकर हो, हर जगह से जो है, हर जगह से अभी मतलब माइनस में ही सरकार जा रही है।
पैसे बंटने, कोई क्या पॉलिटिकल पार्टी या प्रत्याशी पैसे भी बांटता है यहाँ या अगल बगल के गांवों में?
अब नहीं समझा, बांटता होगा, अब मेरे साथ ये नहीं हुआ है, ये जानकारी भी नहीं है मुझे।
आप आपने कभी नहीं देखा? कभी कभी ऐसा होता है क्या पैसे बांटना?
हाँ, मैंने नहीं देखा। होता होगा, हम क्या बोल रहे हैं कि चुनाव में तो ये आम बात है, ठीक है, लेकिन हम देखे नहीं हैं और हम लोग को मिला नहीं है, तो हम कैसे कह सकते हैं।
क्या, क्या मतलब आपने कहा होता होगा, ये आम बात है, है ना?
हम्म।
तो जब कोई आम चीज़ होती है यानी वो जानकारी में है कोई चीज़ होता है।
होता है, हाँ होता है, लेकिन इस चीज़ के बारे में हम जानते नहीं, चूँकि हम देखे नहीं हैं।
अच्छा, ये है Rachiyahi गांव।
और Rachiyahi गांव, जब भी आप ढूंढेंगे, पढ़ेंगे, गूगल करेंगे उसका नाम, सबसे पहली चीज़ यही आएगी कि जी उन्नीस सौ सत्तावन में सबसे पहले यहीं से Booth Capturing शुरू हुई थी। यही वो गांव है जिसने पहली बार Booth Capturing पर अमल करके तब के लोगों ने दिखाया था कि भाई ऐसा भी हो सकता है। बाद में तो Bihar का लंबा दौर रहा है Booth Capturing का, जब बोगस वोटिंग होती थी, मतदाताओं को भगा दिया जाता था, पार्टी वाले खुद ही अपना ठप्पा ठप्पा लगा के अपने नाम पर अपने आगे डाल दिया करते थे। तो ये था Rachiyahi गांव, मटिहानी विधानसभा क्षेत्र, ज़िला Begusarai. हम टीम Lallantop, कैमरे के इस तरफ मैं स्वाति और उस तरफ मेरे साथी अमितेश। शुक्रिया।